नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Neeraj rai और स्वागत है आपका Pharmahuts में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि mouth ulcer या मुंह के छालों के ट्रीटमेंट के लिए कौन-कौन सी medicine दी जाती है। मतलब एक कॉम्बिनेशन ऑफ the medicine होता है जो कि दी जाती है साथ में, और तीन से चार दिन के अंदर इस एलोपैथिक दवा को खाने से आपकी मेडि-, आपकी जो mouth ulcer है, मुंह का छाला है, वो ठीक हो जाता है। तो एक्चुअली mouth ulcers के रीज़न बहुत सारे होते हैं और mouth ulcer के बारे में डिटेल वीडियो और उसके साथ में अगर आप घरेलू उपचार देखना चाहते हैं, वैसे आपको बहुत सारे घरेलू उपचार पता होंगे, पर अगर अभी भी आप घरेलू उपचार नहीं जानते हैं और देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है वीडियो का। हमारे दूसरे चैनल Pharmahuts अवेयरनेस पे, अ, mouth ulcers के बारे में और, अ, उसके कैसे होता है, क्या होता है, क्यों कारण होता है और उसके घरेलू उपचार के बारे में डिटेल वीडियो अपलोड है, वहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऐसा, अ, क्या होता है। और अगर आप चाहें तो आप एलोपैथिक medicine से डरते हैं तो आप घरेलू उपचार जो है उसको, अ, घरेलू नुस्खे आप अपना कर देख सकते हैं, हो सकता है सही हो जाए। और अगर सही हो जाए तो फिर, अ, Allopathic medicine ना लें, पर अगर सही नहीं होता है तो उसके लिए आपके लिए ये वीडियो है कि, अ, आप कौन सी ऐसी medicine लेंगे कि तीन से चार दिन के अंदर आप mouth ulcer से निजात पा सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी मैं आपको बात बताऊँ कि अगर mouth ulcer वायरल नहीं है, वायरल नहीं है, वायरल कैसे पहचानेंगे? अगर mouth ulcer वायरल होगा तो उस कंडीशन में आपके शरीर के बाहर और पूरे शरीर पर भी हो सकता है चकत्ते पड़ जाएं, तब वो एक तरह से वायरल हो सकता है। पर अगर केवल माउथ में अल्सर्स हैं, आप जैसा फोटो में देख रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः या इससे ज़्यादा, तो उस कंडीशन में कौन-कौन सी medicine दी जाती है? तो जैसे मान लीजिए खास करके अल्सर क्यों होता है, तो जैसे माउथ से जल गए, मतलब चाय पी रहे थे जल गए, बहुत ज़्यादा ठंडा लग गया है, या ऐसा हो सकता है पेट्स की कोई प्रॉब्लम है, तो उस कंडीशन में, या बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से हुआ है। हम लोग कुल मिला के चार medicine देते हैं, चार medicine और उसके साथ में एक आपको जेल दिया जाता है। चारों medicine कौन-कौन सी है? पहले तो एक एंटीबायोटिक दिया जाएगा, एंटीबायोटिक जो दिया जाएगा उसके साथ में एक आपको एंटासिड दिया जाएगा, मतलब एक गैस को ख़त्म करने की medicine, मतलब ऐसे ओमिप्राजोल टाइप की। उसके साथ में एक स्टेरॉइडल ड्रग दी जाती है, बहुत मिनिमम दी जाती है, थोड़ी सी अमाउंट में, थोड़ी सी पावर के साथ में, और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स दिया जाता है प्लस जिंक। तो यहाँ पे हम कौन-कौन सी medicine देते हैं, तो पहले Azithromycin ढाई सौ एम जी दिया जाता है, और उसके साथ में ओमिप्राजोल ट्वेंटी एम जी की medicine, और उसके साथ में बेटनोसोल आप ले सकते हैं, बेटामेथासोन होता है, बेटनोसोल ले सकते हैं, जीरो पॉइंट फाइव एम जी की medicine लेनी है, स्टेरॉइड medicine है, ज़्यादा नहीं खाना है, नुकसान कर सकती है। और फिर आपको, अ, इसके साथ में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के साथ में जिंक, अगर vitamin B complex plus zinc की medicine मिलती है तो आप वो medicine ले सकते हैं। तो ये चार medicine ऐसी होती है, मैं ब्रांड नहीं बता रहा हूँ, ब्रांड आप कोई सी भी यूज कर सकते हैं। इसमें बेटनोसोल का मैंने <laughs> ब्रांड बता दिया है, पर बाकी आप कोई भी medicine यूज कर सकते हैं। उसके साथ में एक आपको जेल दिया जाता है, तो आप चाहे अगर बहुत ज़्यादा समस्या है तो जेल ले लीजिए। तो ये चार medicine की डोज कैसी होती है, बाद में जेल की बात करते हैं। तो ये चारों medicine में जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है ये आपको रात को सोते टाइम खानी है, और जो जैसे Azithromycin मतलब जितनी बाकी की medicine है वो सब आपको सुबह शाम लेनी होती है। तो मतलब बाकी की सारी medicine सुबह शाम और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स रात को सोते टाइम। तो ये सारी medicine होती है, ये सारी डोज होती है। इसके साथ में जो जेल दिया जाता है उसकी अगर बात करें तो यहाँ पे हम लोग देते हैं कोलिन सैलिसिलेट बेंजलकोनियम क्लोराइड का सॉल्यूशन, जेल होता है, एक्चुअली सोल्यूशन नहीं होता एक्चुअली, हाँ तो फिर से मैं नाम बोल रहा हूँ, कोलिन सैलिसिलेट बेंजलकोनियम क्लोराइड का जो जेल होता है वो दिया जाता है, जो कि mouth ulcer के लिए मेनली होता है। दोस्तों अगर आप जेनरिक लेंगे तो आपको थोड़ा सा सस्ता मिलेगा, तो आप कोशिश करें कि आप जेनरिक medicine ही लें, उससे आपको फ़ायदा होगा और लगभग उतना ही काम करती है, दोनों सेम काम करती है। देखने में अपीयरेंस थोड़ा सा ज़्यादा अच्छी होती है ब्रांडेड की, बाकी काम लगभग दोनों सेम करती है। अच्छा, ये क्रीम आपको यूज कैसे करना है, तो दिन भर में इसको आपको दो बार यूज करना है। जहाँ पे अल्सर हुआ है वहाँ पे आप इसको लगाएं और फिर लार बनेगी तो लार को मुंह में रखें और उसको माउथ के अंदर ही आप चलाते रहें करीब पाँच मिनट तक या जितना देर आप रख सके, बहुत ज़्यादा देर नहीं। उसके बाद मुंह को धो लें। एक्चुअली ना धोएं, अगर आप चाहें तो माउथ में पानी ना डालें मुंह में, वैसे उसको थूक दें और फिर से लार बनेगी तो उस लार को फिर से यूज करते रहें। देखो इससे क्या होगा कि माउथ में आपको जो ये medicine है, मतलब ये जो जेल है पूरी तरह से लग जाएगा और आप ठीक हो जाएंगे। तो दोस्तों ये थी medicine जिसमें हमने आपको बताया ये चार medicine और उसके साथ में आपको एक जेल, तो आप इसको यूज करें। करीब आपको चार से पाँच खुराक खानी पड़ेगी, मतलब एक सुबह शाम, मतलब हाँ चार से पाँच खुराक में आप सही हो जाएंगे। कब दो ढाई दिन में, तीन दिन में आपका अल्सर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो ये थी Allopathic Medicine. पर दोस्तों मैं इतना ही कहूँगा कि अगर आपको अल्सर बहुत ज़्यादा हो रहे हैं और लगातार हो रहे हैं, बार बार हो रहे हैं, तो आप अपने मन से दवा न लें, डॉक्टर से ज़रूर मिलें, उनको दिखाएं। उससे फ़ायदा ये होगा कि वो डॉक्टर आपको देखेंगे और उस तरह से आपको medicine देंगे, तो वो medicine आपको नुकसान नहीं करेंगे और उन्हें पता चलेगा कि अल्सर किन कारण से हो रहा है। नॉर्मल अल्सर के लिए ये सारी medicine आप ले सकते हैं। बाकी मेरे हिसाब से पहले आप घरेलू उपचार पर ही ध्यान दें। अगर आप फिटकरी पानी से या किसी और चीज़ से धो करके सही हो सकते हैं तो पहले वैसे सही हो, नहीं सही होते तब आप Allopathic Medicine की तरफ बढ़ें। दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, वीडियो अच्छा लगता हो तो comment में ज़रूर लिखिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हम इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करिएगा, वहाँ पर हम लोग सारे वीडियो लेकर के आते रहते हैं जिससे आपको कम समय में बहुत सारी जानकारी मिल सकती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।